Azad Samaj party के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने बीते कुछ समय में ही अपने तेज तर्रार अंदाज, काले चश्मे, मूछों पर ताव और नीले गमछे से लोगों के बीच एक खास पहचान बनाई है। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के बाद चंद्रशेखर की पहचान और बदल गई। मौजूदा वक्त में वह नगीना लोकसभा सीट के सांसद बन गए। पहली बार में ही चंद्रशेखर ने सांसदी का टिकट जीत लिया। पश्चिमी यूपी की नगीना सीट से चंद्रशेखर को करीब एक लाख इक्यावन हजार वोट से जीत हासिल मिली है। उन्होंने बसपा, बीजेपी और सपा जैसी दिग्गज पार्टियों के उम्मीदवारों को पछाड़ते हुए जीत दर्ज की। हालांकि अब चंद्रशेखर के सियासी रुख को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं कि क्या वह nda गठबंधन से जुड़ेंगे या फिर इंडी गठबंधन से नाता तोड़ेंगे। इस सवाल पर उन्होंने साफ कहा कि अगर nda वाले उन्हें प्रधानमंत्री भी बना देंगे तो भी वो उस गठबंधन में शामिल नहीं होंगे। नगीना की जनता ने मुझे केवल उनके हितों की रक्षा के लिए वोट दिया है, संविधान के विरोधियों को सबक सिखाने के लिए वोट दिया है। राजनीतिक शक्ति जरूरी है, लेकिन उसके लिए विचारधारा और समझौता नहीं हो। ऐसे में nda में शामिल होने का सवाल ही नहीं उठता। nda अगर इतना अच्छा होता तो इतनी कम सीटें नहीं आती। ये एक हार जैसा है। ऐसे बयान के बाद चंद्रशेखर के इंडी गठबंधन से जुड़ने की चर्चा तेज हो गई है, जिसको उन्होंने जल्द ही ये कहते हुए विराम दिया कि अगर मुझे भी इंडिया गठबंधन में शामिल किया जाता तो प्रदेश का चुनाव परिणाम कुछ और ही होता। इंडिया के नेताओं ने तो मेरा मजाक उड़ाने में और मुझ पर तंज कसने में कोई कसर नहीं छोड़ी। वो भाजपा की बजाय मुझे हराने में लगे रहे। फिलहाल हमारी पार्टी ने इस पर कोई निर्णय नहीं लिया है। मैं संसद में अपने लोकसभा क्षेत्र के लिए आवाज उठाता रहूंगा। ये क्षेत्र अविकसित है, यहाँ अच्छे अस्पताल, अच्छे कॉलेज या नौकरी के अवसर नहीं है। लोग पलायन करने को मजबूर हैं। इस बीच यूपी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी एल पुनिया के बेटे और मौजूदा सांसद तनुज पुनिया ने चंद्रशेखर आजाद को इंडिया गठबंधन के साथ आने का न्योता दिया है। उन्होंने कहा कि वो संविधान को मानने वाले नेता हैं, संविधान को सम्मान करते हैं, इसलिए वो संविधान का उल्लंघन करने वालों के साथ नहीं जा सकते। हम तो उन्हें निमंत्रण देंगे कि वो आएं और हमारे साथ शामिल हों। चंद्रशेखर को देखकर बहुत अच्छा लगता है। वो वंचित समाज से जिस तरह आगे निकल कर आए हैं तो इसकी हर किसी को, चाहे वो हमारी पार्टी हो या विपक्ष हो, उनकी तारीफ करना चाहिए। चंद्रशेखर की जीत कई मायनों में बेहद अहम मानी जा रही है। वह बसपा के गिरते ग्राफ के बीच दलित वर्ग को एक नया विकल्प देने में सफल हुए। ऐसे में आने वाले दिनों में संसद की कार्रवाइयों में चंद्रशेखर का स्टैंड देखना काफी दिलचस्प रहेगा कि वह इंडी गठबंधन का साथ देते हैं या अलग राह पर चलते हैं।